हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं HUMAN BLOOD, मानव रक्त, जो कि सभी तरह के कंपटीशन एग्जाम्स के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और इसके पास स्थित बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की आप नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। रक्त जो है हमारे परिसंचरण तंत्र का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। जितने भी बहुकोशिकीय जीव होते हैं उनकी सारी कोशिकाएं वातावरण के सीधे संपर्क में नहीं रहती है, क्योंकि उनके शरीर की संरचना कैसी है, बहुत ही जटिल है। तो उनको एक ऐसे तंत्र की आवश्यकता पड़ती है जिनके द्वारा उनमें गैसीय विनिमय, एंजाइम्स, हार्मोन्स, विभिन्न पोषक तत्व हैं या उत्सर्जी पदार्थ है, तो उनका क्या हो सके, उनमें आदान प्रदान हो सके। तो इसके लिए जो है हमारे शरीर में एक तंत्र होता है जिसे हम कहते हैं परिसंचरण तंत्र। अगर हम देखें तो ये परिसंचरण तंत्र जो है इसके दो पार्ट प्रकार होते हैं, एक खुला रक्त परिसंचरण तंत्र और दूसरा होता है बंद। खुला परिसंचरण तंत्र क्या होता है, जिसमें कोशिका और ऊतक जो होते हैं उनके मध्य तरल जो होता है या द्रव, जो जिसे हम रक्त भी कहते हैं, उसका जो विनिमय आदान प्रदान होता है वो सीधा ही होता है। विशिष्ट प्रकार की बंद नलिकाएं, रक्त नलिकाएं जो होती है, धमनियां, शिराएं, ये अनुपस्थित होती है। फॉर एग्जाम्पल है इसके कीट हैं और कुछ मोलस्का, आर्थ्रोपोडा के सदस्य जितने भी होते हैं, कीट वगैरह है, कॉकरोच, मच्छर, मक्खी, इन सब में। और कुछ मोलस्का के सदस्य जो हैं, ऑक्टोपस जिसमें आता है मोलस्का में, यूनियो, पाइला, स्नेल्स वगैरह, तो इनमें क्या होता है, खुला रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। अब हम बात करते हैं बंद परिसंचरण तंत्र की। तो बंद परिसंचरण तंत्र की क्या होता है, जिसमें कि आदान प्रदान जो होता है रक्त का वो बंद नलिकाओं द्वारा होता है, यानी यहाँ पर सुविकसित नलिकाओं द्वारा कोशिका ऊतकों के ऊतकों के मध्य जो होता है विनिमय होता है। उदाहरण है इसके स्तनधारी, जितने भी स्तनधारी होते हैं उनमें जो होता है किस प्रकार का बंद रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, मनुष्य, खरगोश है। अगर हम बात करें मानव में रक्त परिसंचरण तंत्र के प्रकार, तो दो प्रकार के होते हैं, एक तो रक्त परिसंचरण तंत्र और दूसरा होता है लसिका परिसंचरण तंत्र। रक्त परिसंचरण तंत्र के तीन प्रकार हैं, भाग हैं, रक्त, हृदय और रक्त वाहिनियाँ, blood, heart and blood vessels. तो रक्त में हम इन तीन टॉपिक्स को पढ़ेंगे। दूसरा जो तंत्र है वो है लसिका परिसंचरण तंत्र, जिसमें आएगा लसिका, लिम्फ, लसिका वाहिनियाँ, लिम्फ वेसल्स और लसिका पर्व, लिम्फ नोड्स। रक्त, रक्त जो है एक प्रकार का क्या है, उत्तक है। रक्त एक तरल विशिष्ट संयोजी उत्तक है और जिसकी पीएच का मान जो होता है वो होता है सात पॉइंट चार। अगर हम बात करें एक स्वस्थ मनुष्य की, तो एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर के कुल आयतन का पाँच से छः लीटर तक रक्त पाया जाता है।
रक्त के संगठन की बात करें तो रक्त के संगठन में दो प्रकार की संगठन होते हैं, एक तो होता है प्लाज्मा, दूसरा होता है रक्त कणिकाएं। प्लाज्मा जो होता है वो इसका तरल भाग होता है और हल्के पीले रंग का क्षारीय तरल होता है। ये लगभग पचपन प्रतिशत रुधिर आयतन के हिसाब से होता है। इसका मतलब है कि अगर हम रक्त को देखें तो रक्त के संगठन में कुल पचास से पचपन प्रतिशत तक क्या होता है, प्लाज्मा होता है और चालीस से पैंतालीस प्रतिशत तक होती है रक्त कणिकाएं होती है। इस प्लाज्मा में लगभग नब्बे प्रतिशत तक जल होता है और दस परसेंट तक क्या होते हैं, अन्य पदार्थ, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ जो होते हैं पाए जाते हैं। जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, ये एक टेस्ट ट्यूब में ब्लड बना रखा है जिसमें मैंने इंडिकेट कर रखा है कि पचपन परसेंट तक तो प्लाज्मा होता है और पैंतालीस लगभग परसेंट तक इसमें क्या होती है, Blood cells और ब्लड कॉर्पल्स प्रेजेंट होती है। प्लाज्मा प्लाज्मा में कितना होता है, नब्बे प्रतिशत तक जल होता है, प्रोटीन सात से आठ प्रतिशत तक होता है। अगर हम बात करें तो कौन कौन से प्रोटीन प्लाज्मा में उपस्थित होते हैं, सबसे पहला एल्बुमिन। एल्बुमिन प्रोटीन जो होता है ये हमारे शरीर के परासरण नियमन को बनाए रखता है। बात करें ग्लोब्यूलिन, सेकंड प्रोटीन जो दे रखा है, तो ग्लोब्यूलिन जो होता है ये हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ के निर्माण में सहायक होता है। हमारे शरीर में बनते हैं एंटीबॉडी जो प्लाज्मा के अंदर बनते हैं, तो प्लाज्मा में जो एंटीबॉडीज़ बनते हैं वो पांच प्रकार के होते हैं, I G A, I G E, I G G, I G M and I G D. इसके अतिरिक्त इसके अंदर फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन प्रोटीन होते हैं। ये दोनों प्रोटीन ही रक्त का थक्का बनाने में सहायक होते हैं। जैसे ही हमें चोट लगती है और रक्त नलिकाओं से बहना प्रारंभ हो जाता है, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो कुछ ही समय बाद अपने आप ही ब्लड जो होता है वो बहना बंद हो जाता है, उसके ऊपर क्लॉट आ जाता है। तो उसी क्लॉटिंग को बनाने के लिए ब्लड प्लाज्मा में, रक्त प्लाज्मा में पाए जाते हैं फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन प्रोटीन। पोषक तत्व होते हैं ग्लूकोज, एमिनो अम्ल और वसीय अम्ल। अब हम बात करते हैं अकार्बनिक तत्वों की, तो कौन-कौन से अकार्बनिक तत्व प्लाज्मा में पाए जाते हैं, तो sodium ion, potassium ion, calcium ion, magnesium ion, chloride ion, bicarbonate ion और सल्फेट आयन। तो ये सारे आयन्स जो होते हैं अकार्बनिक तत्वों के रूप में हमारे प्लाज्मा में उपस्थित होते हैं और इनका अलग-अलग कार्य होता है। अब अगर हम बात करें सीरम, तो सीरम क्या होता है कि हमारे जो रक्त है उसमें कणिकाएं और प्लाज्मा उपस्थित है, लेकिन उस प्लाज्मा में से हमने रिमूव कर दिया फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन, यानी हमारा जो रक्त है जिसमें कणिकाएं और प्लाज्मा दोनों हैं, इस प्लाज्मा के अंदर जो प्रोटीन हमने पढ़े हैं फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन, जो कि क्या करते हैं, रक्त का थक्का बनाने में सहायक होते हैं। अगर हम इन फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन जो है इनको क्या कर दें, रक्त में से अलग कर दें, तो बचा हुआ पार्ट जो होता है रक्त का उसे हम कहते हैं सीरम।
रक्त कणिकाएं, अगर हम बात करें रक्त कणिकाओं की तो रक्त कणिकाएं जो होती है वो कुल तीन प्रकार की होती है। इन रक्त कणिकाओं की प्रतिशत मात्रा को हिमेटोक्रिट कहा जाता है और ये रक्त कणिकाएं लगभग 40 से 45 प्रतिशत कुल रुधिर का होती है। ये रक्त कणिकाएं तीन प्रकार की होती है, लाल रक्त कणिकाएं, रक्ताणु या इरिथ्रोसाइट आरबीसीज कहते हैं। दूसरी होती है श्वेत रक्त कणिकाएं, श्वेताणु या ल्यूकोसाइट जिनको डब्ल्यूबीसी कहा जाता है। और तीसरी होती है रुधिर पट्टिकाणु, बिंबाणु या Thrombocyte जिनको प्लेटलेट्स भी कहते हैं। लाल रक्त कणिकाएं, लाल रुधिर कणिकाएं जो होती है वो लाल रंग की होती है। अगर हम उनकी संरचना देखें तो हमें इस तरह से दिखाई देती है। ये इसका जो है सरफेस व्यू है और ये इसका साइड व्यू है। तो ये कणिकाएं जो होती है सबसे इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है इनका कि केंद्रक रहित होती है, यानी इनमें केंद्रक का अभाव होता है। स्तनधारियों की आरबीसी लाल रुधिर कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है। और अगर, अगर पादपों की बात करते हैं हम तो पादपों में चालनी नलिकाएं जो है फ्लोएम की चालनी नलिकाओं में केंद्रक का अभाव होता है। इन पॉइंट को इम्पॉर्टेंट है, दोनों को नोट डाउन कर लीजिएगा। वृत्ताकार होती है, डिस्क रूपी और उभयावतल जो होती है इस तरह की संरचना पाई जाती है। आरबीसी जो होती है केंद्रक रहित होती है, लेकिन दो ऐसे स्तनधारी हैं जिनकी आरबीसी में केंद्रक होता है। पहला है ऊंट और दूसरा होता है लामा। लामा भी ऊंट जैसा ही दिखता है। तो ये दोनों जो होते हैं स्तनधारी, इनकी आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है। अगर हम इनकी संख्या की बात करें तो पुरुषों में इनकी संख्या पाँच से लेकर पाँच पॉइंट पाँच मिलियन पर मिलीमीटर क्यूब तक होती है और महिलाओं में इनकी संख्या चार पॉइंट पाँच से पाँच मिलियन पर मिलीमीटर क्यूब तक होती है। इनका जीवन काल जो होता है वो लगभग एक सौ बीस दिन का होता है।
इट मीन्स हर तीन से चार महीने में हमारी क्या होगी, न्यू आरबीसी जो होगी उनका निर्माण होगा।
इसका निर्माण जो होता है वो अस्थि मज्जा बोन मैरो में होता है और बोन मैरो भी लाल अस्थि मज्जा, अस्थि मज्जा जो होती है एक लाल अस्थि मज्जा होती है, उसमें आरबीसी का निर्माण होता है। लाल अस्थि मज्जा के उदाहरण कौन कौन से हैं तो इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। हमारी पसलियाँ हैं, रिब्स है, उरोस्थि, स्टर्नम, हमारी वर्टिब्रा मतलब कि हमारी कशेरुकी दंड की कुछ कशेरुकाएँ, ये क्या होती है, लाल अस्थि मज्जा होती है और इनमें ही हमारी आरबीसी का निर्माण होता है। आरबीसी में एक आयरन युक्त वर्णक पाया जाता है जिसका नाम होता है हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन जो होता है ये हमारे आरबीसी में ऑक्सीजन के परिवहन का कार्य करता है। ऑक्सीजन के अणु इस हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड हो जाते हैं और हमारे शरीर की विभिन्न कोशिकाओं तक पहुंचते हैं। एक स्वस्थ मनुष्य में अगर हम देखें तो हीमोग्लोबिन की मात्रा जो होती है बारह से सोलह ग्राम पर हंड्रेड एम एल तक होती है। पुरुषों में ये मात्रा बारह से सोलह ग्राम पर हंड्रेड एम एल होती है और महिलाओं में ये मात्रा जो होती है बारह से चौदह ग्राम पर हंड्रेड एम एल तक होती है।
आरबीसी का जो निर्माण होता है वो हमारी किडनी में एक विशिष्ट प्रकार का हार्मोन बनता है जिसका नाम होता है इरिथ्रोपोइटिन। इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा, इरिथ्रोपोइटिन। ये हार्मोन जो होता है ये कहाँ बनता है? हमारी किडनी, किडनी की जक्स्टा ग्लोमेरुलर कोशिकाएं होती हैं उनमें इरिथ्रोपोइटिन का निर्माण होता है। और इरिथ्रोपोइटिन जो होती है इसका मुख्य कार्य आरबीसी के निर्माण को कंट्रोल करना होता है। तो कौन सा हार्मोन आरबीसी के निर्माण को कंट्रोल करता है? इरिथ्रोपोइटिन जो होता है वो करता है। आरबीसी जो होती है इसके निर्माण की क्रिया को कहा जाता है इरिथ्रोपोइसिस। परिपक्व आरबीसी जो होती है उन, उनका विघटन जब ये मृत हो जाती है तो इनका विघटन जो होता है विशिष्ट दो अंग है, प्लीहा और यकृत। प्लीहा स्प्लीन को कहा जाता है, तिल्ली, स्प्लीन, प्लीहा कुछ भी कह सकते हैं। मृत आरबीसी का विघटन इस प्लीहा और यकृत में होता है। प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी और ब्लड बैंक भी कहा जाता है, क्योंकि जितनी भी डेड आरबीसी होती है वो सब जाके यहाँ पर स्टोर हो जाती है। परिपक्व आरबीसी जो होती है वो माइट उसमें माइटोकॉन्ड्रिया और अंतःप्रद्रव्यी जालिका का अभाव होता है। अब हम बात करते हैं डब्ल्यूबीसी की, श्वेत रक्त कणिकाएं। तो श्वेत रक्त कणिकाएं जो होती है वो केंद्रक युक्त होती है, इनमें केंद्रक पाया जाता है और रंगहीन होती है, क्योंकि इनके अंदर कोई भी प्रकार का श्वसनी वर्णक, जैसे आरबीसी में हीमोग्लोबिन था तो यहाँ पर किसी प्रकार का वर्णक नहीं पाया जाता है। इनकी संख्या जो होती है सात हज़ार से लेकर दस हज़ार पर मिलीमीटर क्यूब होती है। इनका जीवन काल लगभग चार से पाँच दिन का होता है। श्वेताणु जो होती है इनके प्रकार होते हैं, इनका कुछ विशिष्ट लक्षण है अमीबीय गति। श्वेताणु जो होते हैं अमीबीय गति, अमीबीय गति से तात्पर्य है कि इनकी जो गति होती है इरेगुलर होती है। ये शरीर के विभिन्न भागों में, अंगों में जब गति करते हैं तो उनकी गति जो होती है वो अमीबीय होती है। साथ ही क्या होता है, अगर हम देखें तो प्रति 600 पर एक जो होती है डब्ल्यूबीसी, 600 तो क्या है आरबीसी, यानी आरबीसी की संख्या 600 है और डब्ल्यूबीसी उन पे कितनी होगी, एक डब्ल्यूबीसी होती है। ये इनका अनुपात है, आरबीसी हर 600 आरबीसी पर एक डब्ल्यूबीसी उपस्थित होती है। श्वेताणु जो होते हैं उनके दो प्रकार होते हैं, कणिकामय और अकणिकामय। कणिकामय जो होती है वो तीन प्रकार की होती है, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल। और अकणिकामय के दो प्रकार हैं, मोनोसाइट तथा लिम्फोसाइट। कणिकामय, कणिकामय से क्या तात्पर्य है कि जिनके कोशिका द्रव में कणिकाएं पाई जाती है, यानी यहाँ पर यह आएगा कि ऐसे श्वेताणु जिनके कोशिका द्रव्य में, यहाँ पे आप सही कर लीजिएगा इसको, कोशिका द्रव्य में कणिकाएं पाई जाती है। साथ ही इनका केंद्रक जो होता है बहुरूपी होता है। बहुरूपी से तात्पर्य है कि बहुत सारे रूप दर्शाता है, यानी पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियस होता है।
केंद्रक जो होता है इनका कई पिंडों से मिलकर बना होता है। अब अगर हम श्वेताणुओं को देखें ये कणिकामय, तो इनके तीन प्रकार हैं, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल। न्यूट्रोफिल जिसको हिंदी में कहा जाता है उदासीन रंजी भी कहा जाता है। न्यूट्रोफिल्स जो होते हैं उदासीन, यानी कि ये अम्लीय और क्षारीय दोनों अभिरंजकों से जब हम इनको अभिरंजित करते हैं तो ये बैंगनी रंग के दिखाई देते हैं हमको। ये कुल श्वेताणुओं का 62 परसेंट, सबसे ज़्यादा जो है श्वेताणु पाए जाते हैं 62 परसेंट वो होते हैं न्यूट्रोफिल्स। इनका केंद्रक लगभग दो से सात पिंड, ये डायग्राम देख रहे हैं, ये पिंड बने हुए हैं, केंद्र के बीच वाला भाग और इनमें ये पिंड है, तो दो से सात पिंड तक होता है और इनके कोशिका द्रव में ग्रेन्यूल्स है, मतलब कि कणिकाएं पाई जाती है, इसीलिए इनको कणिकामय कहा जाता है। इनका एक विशिष्ट लक्षण क्या होता है, इनमें कोशिका पारण डायपेडेसिस की क्रिया होती है। डायपेडेसिस से तात्पर्य है कि ये कोशिकाओं की भित्ति को आर पार जा सकते हैं, किसी भी कोशिका की भित्ति को क्रॉस करके उनके आर पार ये जो होते प्रवेश कर जाते हैं। अब इओसिनोफिल की बात करते हैं तो इओसिनोफिल जो होती है टोटल डब्ल्यूबीसी का 2.5 परसेंट तक होती है। ये इसका डायग्राम बना हुआ है। इसका अगर हम बात करें तो इओसिनोफिल जो होते हैं ये अब अम्लीय अभिरंजन से अभिरंजित करते हैं, और अम्लीय अभिरंजन कौन सा होता है, इओसिन। तो ये गहरे लाल रंग या गुलाबी रंग के हमें दिखाई देते हैं। इनका केंद्रक द्विपिंडीय, दो पिंड बने हुए होता है और इनमें एंटीहिस्टामिन का गुण पाया जाता है। परजीवियों का जो संक्रमण होता है, परजीवी मतलब कि वायरस और बैक्टीरिया है या कुछ एलर्जी कारक जो होते हैं, तब इनकी संख्या हमारे शरीर में क्या हो जाती है, बढ़ जाती है और इनमें एंटीहिस्टामिन का गुण जो होता है वो पाया जाता है। ये हमें एलर्जी के समय जो होता है प्रोटेक्शन भी देते हैं। अब हम बात करते हैं बेसोफिल्स की। तो बेसोफिल्स जो है ये कुल रक्ताणुओं का 0.5 परसेंट भाग होते हैं, कुल रक्त का 0.5 परसेंट भाग होते हैं। और ये जो होते हैं ये क्षारीय अभिरंजन से अभिरंजित करने करने करते हैं हम इनको, जो कि मिथाइलिन ब्लू है, ये गहरे अभिरंजित होते हैं। इनका केंद्रक दो से तीन पिंडों युक्त होता है और इनमें इनका मुख्य कार्य जो होता है हिस्टामिन और हिपेरिन का निर्माण करना होता है। हिस्टामिन और हिपेरिन, हिस्टामिन जो होते हैं वो एंटी एलर्जिक एलर्जी के समय प्रोड्यूस होते हैं हमारे शरीर के अंदर, और हिपेरिन जो होते हैं ये धमनियों और शिराओं में रक्त का थक्का बनाने में सहायक होते हैं। तो इनका निर्माण जो होता है बेसोफिल्स द्वारा किया जाता है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है, हिपेरिन का निर्माण कौन सी डब्ल्यूबीसी करती है, तो बेसोफिल्स जो होती है वो करती हैं। अब हम बात करते हैं कणिका रहित, जिनमें कणिकाएं नहीं पाई जाती है। तो ऐसी डब्ल्यूबीसी श्वेताणु जिनकी कोशिका द्रव में कणिकाएं नहीं पाई जाती है या कणिका रहित होती है, इनका केंद्रक जो होता है लगभग अंडाकार होता है।
ये दो प्रकार की होती है। पहला जो है दे रखा है इसमें है एक केंद्रकाणु जिनको मोनोसाइट्स कहते हैं और दूसरा प्रकार जो होता है इनका लसीकाणु जिनको लिम्फोसाइट्स भी कहा जाता है। एक केंद्रकाणु मोनोसाइट्स जो होते हैं ये सेम के बीच की आकृति का इनमें केंद्रक होता है। आप देख सकते हैं ये आकार केंद्रक जो इनमें बना हुआ है ये कैसा है, बड़ा है और सेम की बीज की आकृति का होता है इनमें केंद्रक। ये भक्षणकारी होती है। भक्षणकारी मतलब कि फैगोसाइटोसिस, यानी ये क्या करती है कि बैक्टीरिया या वायरस वगैरह जो भी बॉडी के अंदर एंटर होते हैं उनका भक्षण कर देती है। ये क्या होती है, रुधिर से ऊतकों में चली जाती है और वहां जाकर ये काफ़ी बड़े आकार की हो जाती है। पहले तो ये छोटे आकार की थी, जब ये रुधिर से ऊतकों में प्रवेश करेगी तो इनका आकार धीरे धीरे बढ़ने लग जाता है, तब इनको कहा जाता है मैक्रोफेगस या वृद्ध भक्षकाणु कहते हैं। तो मैक्रोफेगस कणिकाएं कौन सी है, मोनोसाइट है। ये क्या करती है, जैसे ही बैक्टीरिया और वायरस वगैरह हमारी बॉडी के अंदर जब एंटर होते हैं तो इनको चारों तरफ से घेर लेती है, उनका भक्षण कर देती है, उनको खा करके और नष्ट कर देती है। तो इसीलिए इनको मैक्रोफेगस या वृद्ध भक्षकाणु भी कहा जाता है। वृद्ध भक्षकाणु यानी कि मैक्रोफेगस बड़े आकार की और न्यूट्रोफिल्स, ये जब दोनों साथ में मिल जाती है तब ये हमारे शरीर की प्रतिरक्षा की प्रथम पंक्ति बनाती है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। यानी जैसे ही कोई बैक्टीरिया वगैरह एंटर होगा ये दोनों मिलकर के उनका क्या कर देगी, उनको नष्ट कर देंगी। नेक्स्ट है लसीकाणु लिम्फोसाइट्स। तो अगर हम बात करें लसीकाणुओं की तो इनका जो केंद्रक होता है वो अंडाकार होता है या गोल आकृति का होता है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। इनका निर्माण थाइमस ग्रंथि या लसिका ऊतकों में होता है। ये हमारे टोटल श्वेताणुओं का लगभग तीस प्रतिशत तक होती है और अगर हम बात करें तो इनका निर्माण थाइमस ग्रंथि और लसिका ऊतकों में होता है। दो प्रकार की होती है, बी लसिकाणु और टी लसिकाणु। बी लसिकाणु जो होते हैं ये हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ यानी प्रतिरक्षा जो होते हैं उनके लिए प्रतिरक्षी, प्रतिरक्षा के लिए प्रतिरक्षी का निर्माण करती है और टी लसिकाणु उनकी सहायता करती है। तो बी और टी दोनों ही हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। देखो लसिका के अंदर जो प्रतिरक्षी बन रहे थे, जो कि ग्लोब्यूलिन प्रोटीन बना रहा था इम्यूनोग्लोबिन से, तो वो तो प्लाज्मा में बनेंगे I G A, I G B, I G A, I G D, I G E, I G E, I G M और आई जी जी, ये पांच प्रकार के। लेकिन रक्त कणिकाएं जो प्रतिरक्षी बनाती है वो बनाती है लिम्फोसाइट्स, बी लसिकाणु और टी लिम्फोसाइट्स। दोनों के क्वेश्चन अलग अलग तरह से आते हैं। अगर एग्जाम में आता है प्लाज्मा कौन सा बनाती है तब तो हम इम्यूनोग्लोबिन वाले लिखेंगे, और अगर रक्त कणिकाओं से रिलेटेड आता है तो बी लसिकाणु और टी लसिकाणु उसका आंसर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं रुधिर पट्टिकाणुओं की, प्लेटलेट्स और थ्रोम्बोसाइट की। तो ये केंद्रक विहीन कोशिकाएं होती है, ये भी इनका निर्माण भी अस्थि मज्जा में होता है और अस्थि मज्जा की विशिष्ट कोशिकाएं होती है मेगा कैरियोसाइट, उनमें इनका इसका क्या होता है, निर्माण होता है।
इनकी संख्या लगभग जो होती है वो होती है दो से चार लाख पर मिलीमीटर क्यूब तक होती है। इनका जीवन काल जो होता है वो पाँच से सात दिन का होता है। और इनका अगर हम कार्य देखें तो इनका मुख्य कार्य जो होता है वो रक्त का थक्का बनाने में ये सहायक होती है। तो चोट लगने पर रक्त का थक्का बनता है। प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा में दो प्रोटीन थे, फाइब्रिनोजन और थ्रोम्बिन, जो कि रक्त का थक्का बना रहे थे। और रक्त कणिकाओं की बात करें तो बिंबाणु या थ्रोम्बोसाइट या प्लेटलेट्स जैसी कोशिकाएं होती है जो कि थक्का बनाने में हमारी सहायता करती है। अब हम पढ़ते हैं रक्त के कार्य। अब रक्त के क्या-क्या कार्य होते हैं, तो रक्त के बहुत सारे कार्य हैं। फर्स्ट जो कार्य है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करना। हमारी विभिन्न गैसें जो हैं शरीर के अंदर, ऑक्सीजन हम लोग जो रहते हैं हमारी श्वसन क्रिया में, तो वो रक्त में मिक्स हो जाती है और हमारे शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचती है। रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन जो है उसके साथ में ऑक्सीजन जो थी बाइंड हो जाती है और ये बना देती है ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन जो है उसके साथ में क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन बाइंड हो जाएगी और बनाएगी ऑक्सी हीमोग्लोबिन और हमारे रक्त के द्वारा ऊतकों और अंगों और कोशिकाओं तक पहुंचाई जाती है। साथ ही वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो रक्त के द्वारा लाई जाती है और फेफड़ों के द्वारा शरीर से बाहर त्याग दी जाती है। तो इस प्रकार से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन जो होता है वो रक्त के माध्यम से होता है। सेकंड जो इसका फंक्शन है वो खाद्य पदार्थों का वितरण। हम जो खाद्य पदार्थ खाते हैं तो जो हम पाचन की क्रिया के बाद हमारे जो भोजन जो है वो कि सरल रूप में आ जाता है, जिनको हमारी कोशिकाएं जो होती है वो ग्रहण करती है, तो इनका जो वितरण होता है कोशिकाओं में वो किसके द्वारा होता है, रक्त के द्वारा होता है। दैहिक ताप का नियमन, हमारे शरीर का ताप जो होता है वो भी हमारे रक्त के माध्यम से ही नियमित होता है। हार्मोनों का संवहन, तो विभिन्न हार्मोन्स जो होते हैं जो कि विभिन्न अंतःस्रावी ग्रंथियों में बनते हैं, वो हार्मोन्स जो होते हैं उन अंतःस्रावी ग्रंथियों से जो लक्ष्य कोशिकाओं तक पहुंचाए जाते हैं वो रक्त के माध्यम से ही पहुंचाए जाते हैं। रोगों से बचाव, विभिन्न प्रकार के रोगों से बचाने के लिए फैगोसाइट जो श्वेत रक्त कणिकाएं हैं जो कि जीवाणुओं और बैक्टीरिया वायरस का भक्षण करती है, तो ये सब रक्त में ही उपस्थित होती है, तो ये हमारे रोगों से हमें क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है। रक्त का थक्का बनाने के लिए, तो रक्त का थक्का बनाने के लिए प्लाज्मा में उपस्थित फाइब्रिनोजन, थ्रोम्बिन, साथ में कैल्शियम आयंस भी, और रक्त कणिकाएं जो कि बिंबाणु, ये हमारे रक्त का थक्का बनाने में सहायक होती है। उत्सर्जी पदार्थों का संवहन, तो हमारे शरीर में उपापचय क्रिया के पश्चात बनने वाले विभिन्न उत्सर्जी पदार्थ जैसे यूरिया है, यूरिक अम्ल है, तो इनको हमारे शरीर में रक्त तक यानी किडनी तक पहुंचाने का कार्य जो होता है वो भी कौन करता है, रक्त ही करता है। विभिन्न प्रकार के रोगों का परीक्षण यानी डायग्नोसिस, किसी रोग की पहचान करना, तो किसी भी रोग की पहचान करने के लिए क्या होता है, ब्लड टेस्ट करवाया जाता है। तो रक्त के परीक्षण के माध्यम से ही हमें रोगों की जानकारी होती है कि मलेरिया हुआ है या डेंगू हुआ है। तो इस प्रकार से ये रक्त जो होता है हमारे शरीर में बहुत सारे कार्य जो होता है वो करता है।